रायस्थान का ओं मुख्यमंत्री जिसका एक हाथ नहीं था लेकिन उसकी सियासत प्रपकड़ इतनी मजबूत थी कि उसने दस बार चुनाओ लड़ा और हर बार जीत हांसिल की रायस्थान का तीन बार मुख्यमंत्री बना लेकिन दुरभागी कहें या कुछ और वो कभी भी पांच साल का कारेकाल पूरा रही कर पाया एक बार तो उसे एन वक्त पर मुख्यमंत्री पत की शपत लेने से रोग दिया गया आज इस वेडियो में इसी नेता के बारे में बताएंगे कि कैसे इंद्रा गाधी की नापसंद होते हुए भी उसने रायस्थान की गद्धी पर बड़े बड़े धुरंद्रों को पीछे चोड़ खुद को इस्थापित किया नमस्कार मैं उपेंद कुमार सियासत में आज बात रायस्थान के पुर्व मुख्यमंत्री रहे हरीदेव जोशी की साल 1989 के लोग सबा चुनाव में कॉंग्रेस को बूरी तरहार का सामना करना पड़ा था रायस्थान से कॉंग्रेस को एक भी सीट नसीब नहीं हुई थी इस बात को लेकर राजिव गांधी बहुत नराज थे उन्होंने ततकालेन मुख्यमंत्री शीव चरम माथूर और प्रदेश अध्यक्स अशोक गहलोज से इस्तिफ़ा मांग लिया अभी एक साल पहले ही राजिव गांधी ने हरीदेव जोशी को हटा कर शीव चरम माथूर को रायस्थान की कमान सौपी थी और हरीदेव जोशी को यहां से हटा कर असम का राजिपाल बना दिया था लेकिन चुनाओ परिणामों से नराज राजिव गांधी ने दोबारा राजस्थान की कमान हरीदेव जोशी के हाथों में सौपने की सोची क्योंकि कुछ ही महीनों बाद राजस्थान विधान सभा के चुनाओ होने थे इसलिए हरीदेव जोशी को असम के राजिपाल के पत से इस्थिफा दिलवा कर राजस्थान बुलाया गया तैह हुआ कि 3 दिसंबर को हरीदेव जोशी तीसरी बारा रास्थान के मुख्यमंत्री पत की शपत लेंगे नए मुख्यमंत्री की शपत की तयारी पूरी हो चुकी थी। हरीदेव जोशी अपने मंत्री मंदल के साथ शपत लेने से पहले कॉंग्रेस आफिस पहुँचे तो उनका तिलक लगा कर स्वागत किया गया। निर्वाचित मुख्यमंत्री वहां से शपत के लिए रवाना हो गया। तभी राजभौन के मुख्य सचीव ने एक अनौंस्मेंट किया कि मुख्यमंत्री के शपत का समारो किसी कारण वश इस्थगित किया जाता है और अगले कारेक्रम की सुचना आपको जल्दी ही दी इसके बाद हरकत में आया अलाकमान ने तुरंत राश्पती से संपर्क साधा फिर शाम तक हरीदेव जोशी का इस्तिफा सिलकार कर लिया गया फिर चार दिसंबर साल 1989 को हरीदेव जोशी रास्थान के तीसरी बार मुख्यमंत्री बने हरीदेव जोशी का जन्म रास्थान क के बास्वारा जिले में 17 दिसंबर साल 1921 में खांदू गाउं में हुआ था यह इलाका आधिवासी इलाका है तब यह ढूंगर पुर्रियासत की अधीन आता था करीब साल की उम्र में हरिदेव का बाया हाथ तूट गया था गाउं के आसपास डॉक्टर नहीं था तो घरवालों ने देशी इलाज करवाया बांस की खपच्चियों से हाथ सीधा करवा दिया गया लेकिन उनके हाथ में हमेशा दर्द रहता था फिर घरवाले इलाज के लिए शहर लेकर गय तो पता चला कि दवाईयों के अभाव में जोशी के हाथ में जहर फैल गया गया हो केप्रदेश्माय सचिव बनाए गये फिर सूबे में पहला चुना हुआ तो हरीदेव जोशी डूंगरपूर सीट से लड़े और जीत कर बिधायक बन गए इसके बाद उलागतार दस बार बिधायक चुनकर सदन में पहुंचे साल 1925 में उन्हें मोहलाल सुखाडिया की सरकार में मंत्री बनाया गया जोशी साल 1971 की बरकुतुलाख खान की सरकार में सब से सीनियर मं नेता के नाते उन्हें कारवाहत मुख्यमंत्री बनाया गया लेकिन सबकी निगाहें इंदरा गांधी की तरफ थी इंदरा गांधी ने संदेश भेजा कि बिधायक दल खुद अपना नेता चुने क्योंकि इंद्रा गांधी हरिदियू जोशी को लेकर भरोसे मन नहीं थी उन्हें याद था कि जब राश्पती चुनाव के फेर में कॉंग्रेस दो फाड हुई थी जब जोशी विरोधी खेमे में थे हलाकि बाद में वो इंद्रा टैंप में लौट आये थे इसलिए इंद्रा गाधी नरम रुख अपनाये रखी इंद्रा चाहती थी कि बिधायक दल नेता रहे परसराम मदेर्णा और शती रामोला को अग्रेव जोशी ने साथ लिया था मिल्दा तेरा वोट से विधायक दल के नेता के रूप में चुनाव हार गया जोशी को बिधायक दल का चुना गया इसके बाद अलाकमान का अश्रिबाद पाने दिलनी खूष कर गए इंद्रा गांधी से मिले और इंद्रा गांधी में अपनी सहमती जता दी और हर्देव जोशी रायस्थान के पहली बार मुख्यमंत्री चुने गए। अब आया साल 1977 जनता पार्टी की बदलाव की आधी में राजस्थान से भी कॉंग्रेस का कीला खिसक गया। हर्देव जोशी अप्पूर मुख्यमंत्री हो गए। साल 1980 के चुनाओं में दुबारा कॉंग्रेस सत्ता में लोट आई। लेकिन तब तक रायस्थान का दूसरा नेता जगनात पहारिया संजे गांधी का खांस बन गया था। लिहाजा रायस्थान की कमान जगनात पहारिया को सौपी गई। इस बिजून में संजे गांधी की एक हाथसे में मौत हो गई। संजे गांधी की मौत के एक साल बाद ही पहाडिया के हाथ से राजस्थान की कमान खिसक गई फिर शीव चरम माथू राजस्थान के नए मुख्य मंत्री बने क्योंकि शीव चरम माथू इंद्रा गांधी के बाद राजिव गांधी के भी बहुत खांस थे लेकिन इस बीचे का ऐसी घटना घटी कि शीव चरम माथूर को अपने पत से इस्थिफा देना पड़ा दरसल हुआ ये कि साथ बार के विधायक रह भरतपुर रियासत के पूरो राजा मान सिंग का दिन दहारे इंकाउंटर कर दिया गया इसके बाद आरोप लगा कि ततकालीन मुख्यमंत्री शीव चरम माथूर की शेह पर ही पूलिस ने राजा की हत्या की है मान सिंग की मौत के बाद पूरा भरतपुर जल उठा था इसकी तपीश मतूरा आगरा और पूरे राजस्थान में महसूस की गई थी देश के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ था कि किसी सिटिंग विधाय का दिंदहाले एंकाउंटर किया गया था लिहाजा शीव चरम मातूर की राजनितिक बली चड़ गई इसके बाद हीरा लाल देव पूरा को कारेवाहक मुख्यमंत्री बनाया गया जब 1985 में विधान सभा के चुना हुए तो रायस्थान में कॉंग्रेस पूर्ण भहमत के साथ सरकार में वापस लवती तब राजीव गाधी ने रायस्थान की कमान हरीदेव जोशी के हाथों में सौपी और फिर से हरीदेव जोशी मुख्यमंत्री बने लेकिन हरीदेव जोशी ज्यादा दिनों तक मुख्यमंत्री नहीं रह पाए चार सितंबर साल 1987 को एक ऐसी घटना घटी है कि वो पूरे देश को जगजोर कर रख देती है दरसल सीकर जीले के दिरावली गाउं में एक 18 साल की विबाहिता रूप कवर अपने पती की मौत के बाद उसके साथ ही चिता पर बैठ जाती है और उसकी जलकर मौत हो जाती है इस रूप कवर सती कान ने देश को हिला कर रख दिया था इस मामले को लेकर विपक्ष इतना हमला और हुआ कि विरोद बड़्दा देख हर देव जोशी को इस्थिपा देना पड़ा था यह स्टोरी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर जरूर बताएं और सियासत का अगला एपिसोड किस पर होना चाहिए यह भी सुझाओ दें अगर आप इस कहानी का पॉड़कास सुनना चाहते हैं तो आप क्विंट हिंदी के पॉड़कास सेक्शन में जाकर सुन सकते हैं फिर मिलते हैं एक नए अपिसोड के साथ तब तक के लिए नमस्कार